samavartan sanskar ka varnan karen. ये प्रश्न class 10 के संस्कृत से है और खास मैट्रिक परीक्षा के लिए है, इसलिए आप लोग video को स्किप मत कीजिएगा, video को पूरा जरूर देखिएगा। samavartan sanskar ka varnan karen. आप जानते हैं samavartan sanskar जो है हिंदुओं का बारहवां संस्कार है और इसमें क्या होता है, पहले जो है प्राचीन काल में जब gurukul में जातक की शिक्षा पूर्ण हो जाती थी तो उसे विदाई दी जाती थी और विदाई के पूर्व गुरु उसे आगामी जीवन के लिए उपदेश देते थे। इसे ही samavartan sanskar कहा जाता है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे हिंदू, लिखेंगे हिंदुओं, हिंदुओं का बारहवा, बारहवा संस्कार, संस्कार samavartan sanskar है। आगे लिखेंगे प्राचीन, प्राचीन काल, प्राचीन काल में जब, जब gurukul, gurukul में जातक, जातक यानी बालक, ठीक है, जातक की शिक्षा, शिक्षा पूर्ण, पूर्ण हो जाती थी तो, तो उसे विदाई की जाती थी। विदाई के पूर्व, पूर्व गुरु, गुरु उसे, उसे आगामी, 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 ठीक है, आगामी जीवन, जीवन के लिए, लिए उपदेश, उपदेश देते थे। इसे ही samavartan sanskar कहा जाता है। इस तरह से आप जो है इसका सटीक आंसर लिख सकते हैं। अगर पूछा जाए samavartan sanskar ka varnan karen तो आप लिखिएगा हिंदुओं का बारहवां संस्कार samavartan sanskar है, यानी कि हिंदू का जो है बारहवां संस्कार जो है samavartan sanskar है। प्राचीन काल में जब gurukul में जातक की शिक्षा पूर्ण हो जाती थी, प्राचीन काल में, पहले आप जानते हैं प्राचीन काल में जो है बच्चों की जो है शिक्षा gurukul से होती थी, यानी कि आज हम लोग जिस विद्यालय में पढ़ते हैं वैसा नहीं था पहले। पहले जो है gurukul चलता था, यानी कि बच्चे वहाँ रह कर पढ़ते थे, ठीक है।
तो gurukul में जब जातक यानी बालक की शिक्षा पूर्ण हो जाती थी तो उसे विदाई दी जाती, यानी उसे जहाँ से जो है अब विदा होना है, विदाई दी जाती थी। विदाई के पूर्व गुरु उसे आगामी जीवन के लिए उपदेश देते थे। जिस बच्चे का मान लो विदाई होना है उसे जो है गुरु आगामी जीवन यानी कि आगे का जीवन कैसे जीना है उसके लिए उसे उपदेश देते थे। इसे ही samavartan sanskar कहा जाता है।